हेलो स्टूडेंट, तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास सेवन्थ की साइंस के चैप्टर थ्री की जो एक्सरसाइज है NCERT बुक की, तो उसकी अब जो हम इसको सॉल्व करेंगे। ओके, तो सबसे पहले आपका क्वेश्चन है, you have, you must be familiar with the following nursery rhymes. Okay, तो नर्सरी में ये आपने राइम पढ़ी होगी, Baba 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 black sheep have you any wool, Mary had a little lambs whose fleece was white as snow. Okay, तो उसके बाद आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं और उसके आंसर आपने बताने हैं। ओके, तो फर्स्ट का ए पार्ट है, which part of black sheep have wool. Okay, और सेकंड इसका बी पार्ट है, what what is mean by white fleece of the lamb. Okay, तो चलो इसके आंसर देखते हैं। The under part of sheep have wool. Okay, तो शीप के अंडर पार्ट में जो होती है वो उसको क्या बोलते हैं, वो हम उसको वूल बोलते हैं। तो सेकंड है, this means the hair of lambs is white. Okay, क्योंकि उसके जो हेयर होते हैं वो वाइट होते हैं, इसलिए वो हमें क्या वाइट कलर की वूल मिलती है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका second B question number two, the this silkworm is a, okay, a caterpillar, a larva, choose the correct answer. Okay, तो हमने पढ़ा, पीछे पढ़ा था कि Silkworm क्या है, कैटरपिलर है या लार्वा, तो वो क्या है, कहाँ से मिलता है हमें Silkworm, कैटरपिलर से। ओके, लार्वा तो उसके मुंह मुंह से निकलता है। ओके, लेकिन जो हमें देता है Silkworm क्या है, वो एक कैटरपिलर है। Okay, which of the following does not yield wool. Okay, तो जो वूल है वो किसकी नहीं होती, याक की वूल होती है, हमने पढ़ा था, कैमल की वूल होती है, गॉट की वूल होती है, हाँ, बट वुली डॉग की जो है वो वूल नहीं होती। ओके, तो आंसर इसका आएगा डज नॉट हैव, ये woolly dog does not have yield wool. Okay, next है आपका इसका question number four, what is what is mean by the following term. Okay, तो रेयरिंग है, Shearing है और Sericulture है, इसके आपने मीनिंग बताने हैं कि रेयरिंग की डेफिनेशन क्या है, Shearing क्या होता है और Sericulture क्या होता है। ओके, तो चलो देखते हैं इनको वन बाय वन। तो रेयरिंग आंसर है इसका रेयरिंग, रेयरिंग हाँ इसके आंसर हैं जो डेफिनेशन पूछी हुई थी। ओके, फर्स्ट रेयरिंग Shearing है, breeding and raising any animal is called rearing. Okay, तो इसको रेयरिंग बोलते हैं। Shearing किसको बोलते हैं, the process of shaving of sheep body to obtain fleece along with thin layer of skin is called shearing. Okay, next है आपका sericulture. Okay, rearing of silk moth is called sericulture, उसको Sericulture बोलते हैं। ओके, तो नेक्स्ट, अ, आपको, अ, हमने पढ़े भी थे, given below is a sequence of step and the process of wool which are the missing step, add them. Okay, तो Shearing दिया है, Sorting दिया है। ओके, तो इनके बीच में जो वूल बनाने के लिए है वो क्या है, अ, कौन कौन सी प्रोसेस। Shearing के बाद आती है कार्डिंग, उसके बाद डाइंग, अ, Shearing के बाद आती है कार्डिंग, उसके बाद Sorting, उसके बाद डाइंग, उसके बाद स्पिनिंग आती है। ओके, तो ये थे उसके 1 2 3 4 ब्लैंक्स। ओके, तो नेक्स्ट है आपका make sketch of 2 stages in the life history of silk moth which are directly related to production silk. Okay, इसमें क्या आपने एक ड्राइंग बनानी है कैटरपिलर की और Cocoon, जिसमें जो, अ, डेवलप, डेवलप होते हैं। ओके, तो जो उसकी जहाँ पे वो प्रोडक्शन होती है उसकी। तो आपकी बुक में ये एग्जांपल दिए गए हैं, Silkworm यानी कि कैटरपिलर का एग्जांपल दिया गया है। ओके, उसके बाद, अ, उसका भी एक डायग्राम दिया गया है। ओके, तो उस एग्जांपल से आपने क्या ये डायग्राम बना लेनी है और ये डायग्राम भी आपको दी गई है। नेक्स्ट है आपका question number 7, out of the following which are the two terms related to silk production. Okay, तो सिल्क प्रोडक्शन के रिलेटेड वो कौन सी जो टर्म है वो यहाँ पे दी गई हुई है। ओके, तो हमने तो यहाँ पे जो चीजें पढ़ी थी वही हम बताएँगे। हिंट दिया गया है इन्होंने, silk production involves cultivation of mulberry leaves and rearing silkworm. Okay, and second है scientific name of mulberry is Morus alba. Okay, तो यहाँ पे क्या टर्म क्या आएँगी यहाँ पे, the two term related to silk production. एक तो हमने Sericulture पढ़ा था, ये और एक पढ़ा था हमने मोरिकल्चर पढ़ा था। Sericulture के बारे में हमने बहुत ज़्यादा पढ़ा था, लेकिन मोरिकल्चर के बारे में बहुत हमने थोड़ा सा पढ़ा था। तो सेकंड इसका होएगा मोरिकल्चर होएगा। ओके, वो इससे रिलेटेड है मोरिकल्चर। ओके, और Sericulture इससे रिलेटेड है। तो, अ, नेक्स्ट है हमारा question number 8, match of, uh, the word column 1 and column 2 के जो हैं वो वर्ड हमने मैच करने हैं कि Scouring क्या है, मलबरी लीव्स क्या है, याक क्या है, Cocoon क्या है। ओके, तो Scouring क्या है, ओके, Scouring क्या है, cleaning, uh, cleaning, shearing skin. Okay, mulberry leaves क्या है, मलबरी लीव्स है यहाँ पे, यहाँ ध्यान रखना है, यहाँ पे आपको 5 दिए गए हैं और वो, अ, कॉलम 1 में एक दिए, 4 दिए गए हैं। तो मे बी किसी के 5, अ, किसी के 2 आंसर हो सकते हैं या एक आंसर यहाँ पे एक्स्ट्रा दिया गया होगा। ओके, सेकंड था आपका मलबरी लीव्स। तो मलबरी लीव्स क्या है, फूड ऑफ Silkworm. ओके, तो उसका क्या है, वो फूड है। ओके, तो सेकंड है आपका थर्ड है याक। याक क्या है? याक से हमें क्या मिलती है? वूल मिलती है। वूल यील्ड एनिमल है। ओके, हमने क्वेश्चन पहले भी पढ़ा था कि कौन सा जो पे वूली डॉग वाला क्वेश्चन पढ़ा था वो नहीं था, तो यहाँ पे हमें क्या मिलेगी? वो वूली डॉग से हमें यील्ड वाली वूल नहीं मिलती है, लेकिन यहाँ से वूल यील्ड एनिमल है वो। ओके, उसके बाद है Cocoon. ओके, Cocoon में क्या होएगा? यील्ड सिल्क Fibre. ओके, बिल्कुल Cocoon में यील्ड सिल्क Fibre यहाँ पे देखो है ना, यहाँ पे जो हमने एग्जाम पढ़ा था। ओके, तो नेक्स्ट है आपका एक यहाँ पे रहता है क्या? Reeling. ओके, तो Reeling भी किससे रिलेटेड है? Cocoon से रिलेटेड है। ओके, तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर एट। अब चलते हैं हम आपके क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन आपको दिया गया है, give the give given below a uh, crossword puzzle based on this lesson. Use hint to fill filling the blank space with letter that complete the word. Okay, across मतलब uh, इस साइड को uh, जो वर्ड दिए गए हैं वो ये वाले हैं और डाउन जो नीचे वाली साइड को दिए गए हैं वो ये वाले हैं। तो वन ए, ए वन कौन सा है? कीप वार्म। ओके, तो ये ए वन कहाँ से आएगा? यहाँ से, यहाँ से लेके यहाँ तक। ओके, तो हमें कौन कौन गर्म रखता है? जो हमने जो अभी भी इतना चैप्टर पढ़ा, सिल्क पढ़ा, वूल पढ़ा, तो हमें गर्मी कौन प्रदान करता है? तो हमें गर्मी क्या प्रदान करती है? वूल। यहाँ पे आएगा आपका वूल आएगा। ओके, यहाँ पे आ गया हमारा वूल आ गया। सेकंड था its leave are eaten by silkworm. Okay, जिनके जो लीव्स पत्तों को वो Silkworm खाते हैं तो उसको क्या बोलते हैं हम? ओके, यहाँ से, यहाँ से आएगा वो, यहाँ से। ओके, तो उसको क्या बोलते हैं हम? यहाँ पे हमने पढ़ा भी था, ऊपर भी पढ़ा था हमने, उसको क्या बोलते हैं? ये वी का, वी का हमने कौन सा किया था? Thirty, food of silkworm. Okay, तो इसको क्या बोलते हैं हम? मलबरी लीव्स। ओके, तो यहाँ पे इसका क्या आएगा हम आपका? मलबरी, मलबरी। ओके, तो मलबरी की स्पेलिंग क्या है? M U L B E R R Y. Okay, एक आ गया मलबरी आ गया। ओके, नेक्स्ट थर्ड है hatch from egg of moth. Okay, तो इसका क्या आएगा? थर्ड ए, थर्ड ए कहाँ से स्टार्ट स्टार्ट होगा? यहाँ से। तो क्या होगा इसका? कैटरपिलर। ओके, हाँ, ये हमने कैटरपिलर के बारे में पढ़ा था। Caterpillar, P I double L A R, P I L L A R. Okay, तो हमारा क्या ये अक्रॉस वाला हो गया। अब डाउन वाला पढ़ेंगे। थ्रू वॉशिंग, थ्रू वॉशिंग वाली हम आ, क्या उस प्रोसेस को क्या बोलते थे हम? उस प्रोसेस को बोलते थे हम कहाँ पे हमने फ़र्स्ट डी भरना है, ये फ़र्स्ट डी भरना है। उस प्रोसेस को बोलते थे हम scour okay S C O U R okay scouring या स्कोर बोलते थे ओके उसके बाद क्या एनिमल Fibre एनिमल Fibre क्या होता है? सही या कहाँ पे आएगा ये? यहाँ पे। ओके तो एनिमल Fibre क्या होता है? जैसे silk S I L K okay तो एनिमल Fibre क्या होता है? हम, हमें क्या मिलता है एनिमल से? सिल्क मिलता है। ओके और उसके बाद थर्ड का डी है। थर्ड का डी मतलब long thread like structure it means fibre F I V R E okay तो ये हमारा सॉल्व हो चुका है। तो ये था आपका question number nine I think ये लास्ट क्वेश्चन था आपका। तो चलो इसके साथ हम इस लेसन को क्लोज करते हैं, इस वीडियो को क्लोज करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर लेक्चर में चैप्टर नंबर फोर के साथ। चैप्टर नंबर फोर है आपका हीट। तब तक के लिए बाय बाय।